किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan के यूट्यूब चैनल में। किसान साथियों, कल 27 जनवरी से और लगभग 10 फरवरी तक मैं भारत के टूर पर निकल रहा हूँ। पिछली बार जब मैं नागपुर गया था तो वहाँ से कुछ किसान भाइयों का फ़ोन आया था कि त्यागी जी आप अकोला तक आए, अमरावती आए और हमें नहीं पता चला, हम आपको अपने यहाँ ले जाना चाहते थे। इसलिए मैं आज इस वीडियो के माध्यम से ये बता रहा हूँ कि मैं किस प्रकार जा रहा हूँ और कहाँ-कहाँ मैं रुकने का कार्यक्रम है। अगर किसी किसान भाई को मुझसे कांटेक्ट करना है तो मेरे number double nine one zero double three six one three eight पर मुझसे संपर्क कर सकते हैं। किसान साथियों, ये मेरी गाड़ी है क्रेटा। सुबह छः बजे मेरा निकलने का कार्यक्रम है और यहाँ से मैं पहुँचूँगा पलवल। पलवल पर मुझे मिलेंगे अनिल यादव जी, जो जय हिंद नर्सरी के संस्थापक हैं और वो मेरी साथ होंगे। हम दोनों यहाँ से चलेंगे। एक किसान भाई हैं मुरैना में, जिन्होंने 25 पेड़ नींबू के मंगाए हैं, मैं उनके पेड़ लेकर जा रहा हूँ। मुरैना में मैं उनको पेड़ दूंगा और फिर रात को हमारा सागर या उससे थोड़ा आगे रुकने का कार्यक्रम है, वहाँ पर हम रुकेंगे और 28 तारीख को हम नागपुर पहुँच जाएंगे, अगर सब कुछ ठीक रहा तो। नागपुर पहुंचकर अगले दिन हम सीसीआरआई जाएंगे और सीसीआरआई में हम वैज्ञानिकों से मिलेंगे और कोशिश करेंगे कि आपको मौसमी के बारे में हम जानकारी दें और कुछ अन्य पर्सन मेरे साथ हैं, उनका इंटरव्यू रिकॉर्ड करूंगा। उसके एक दिन बाद हम जाएंगे अमरावती। वहाँ पर एक डॉक्टर रोहित ग्रेनेवाल हैं, मैं उनसे मिलूँगा और वो नींबू की बहुत अच्छी खेती करते हैं और उनके यहाँ जाकर हम जानकारी प्राप्त करेंगे। और एक हमारे जो व्हाट्सएप पेड ग्रुप है उसके सदस्य हैं ताईवड़े जी, मैं उनसे भी मिलने की कोशिश करूंगा। और उसके बाद हम जाएंगे राहोरी। राहोरी जो नींबू के हैं उसके लिए प्रसिद्ध है, नींबू और बागवानी के लिए। वहाँ पर भी हम मौसमी और नींबू पर बात करेंगे और कुछ नर्सरी में भी विजिट करेंगे और देखेंगे कि अच्छे पौधे हमें कहाँ से मिल सकते हैं। किसान साथियों, उसके बाद हमारा कार्यक्रम है बड़वानी आने का। नवेद शेख जी हाँ, जो नींबू के बारे में बहुत माहिर आदमी हैं, उनके यहाँ एक रात रुकने का कार्यक्रम है और दो दिन हम लगाना चाहते हैं। उनके कुछ इंटरव्यू भी रिकॉर्ड करूँगा और पहली बार उनसे मैं मिलूँगा। तो वहाँ पर है और वहाँ पर एक हमारे उसके पास ही एक दो किसान और हैं, उन्होंने कहा है कि हम भी बड़वानी आएंगे। इसके बाद हम कोशिश करेंगे कि वहाँ से बारह जाएं और बारह में हम जो हमारे राजकुमार जैन साहब हैं, जिन्हें मैं गुरु मानता हूँ, मैं एक दिन उनसे मिलने की कोशिश करूँगा और उनके बाग पर जाकर उनका भी इंटरव्यू रिकॉर्ड करने की पूरी कोशिश करूँगा। हम उनसे संपर्क में हैं।
उसके बाद किसान भाइयों, वहाँ से हम जाएंगे मंदसौर। मंदसौर में एक मेरे मित्र हैं निर्मल पाटीदार, बहुत अच्छी अमरूद की खेती करते हैं। वो जो भी खेती करते हैं वो बहुत अच्छी करते हैं और उनका बहुत बड़ा एक अमरूद का फार्म है जिसमें उन्होंने वीएनआर लगाया हुआ है। मैं उनसे मिलवाऊंगा और उनका भी इंटरव्यू रिकॉर्ड करूंगा। ऑफ कोर्स वहां पर मेरा कुछ धनिया रखा हुआ है, मैं वो भी लेकर आऊँगा। किसान साथियों, उसके बाद एक पटेल साहब हैं बड़ौदा में, मैं उनसे मिलूँगा और उनके यहाँ अच्छी तरह एक दिन रुकने का भी कार्यक्रम है और वहाँ से फिर हम उनके फार्म होते हुए हम जाएंगे गांधीनगर गुजरात। गुजरात में तुषार भाई ने मुझसे कहा है कि वो एक मुझे एनजीओ के रिसर्च सेंटर ले जाएंगे और उस रिसर्च सेंटर में मैं आपको कुछ नई नई बातें बताऊंगा और मैं उनकी लैब भी विजिट करूंगा और वहां देखूंगा कि क्या अच्छे काम हो रहे हैं और उन सबसे अवगत कराऊंगा। किसान साथियों, उसके बाद डिस्पोजल पे होऊंगा मैं आपके अनिल यादव जी के। अगर वो कहीं ले जाना चाहेंगे तो हम वहाँ भी जाएंगे और वहाँ से फिर हम सीधे पहुँचेंगे जय हिंद नर्सरी। जय हिंद नर्सरी में मेरा एक दिन का कार्यक्रम है, उसके बाद मैं सीधा घर आ जाऊँगा। किसान साथियों, ये मैंने आपको अपना टेंटेटिव कार्यक्रम बता दिया है कि मैं किस समय कहाँ पर हूँगा, उसमें एक दो दिन आगे पीछे हो सकता है। अगर कोई किसान भाई इस दौरान मुझसे मिलना चाहता है और मुझे अपने बाग ले जाना चाहता है तो वो भी संपर्क कर सकते हैं। किसान साथियों, ये था मेरा एक छोटा सा प्रयास कि ये मेरी एक बहुत इच्छा थी कि जो किसान अच्छी खेती करते हैं, जिनसे मैं भी कुछ सीख सकता हूँ और उनके जो कार्य हैं उनसे आप भी बहुत कुछ सीखते हैं, ये मेरा एक प्रयास रहेगा इस टूर के माध्यम से। ये टूर हमें बहुत पहले करना था, पिछले साल करना था मार्च में, पर कोविड की वजह से ये कैंसिल हो गया था। किसान साथियों, अगर आपको कोई सवाल करना हो या कोई जिज्ञासा हो तो मुझे बताएं, मैं संबंधित वैज्ञानिक से उसका उत्तर खोजने की, की कोशिश करूंगा। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।